बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Today our topic is photosynthesis. तो अगर हम photosynthesis की बात करें तो सबसे पहले फ़ोटो का मतलब होता है लाइट, सिंथेसिस मीन फॉर्मेशन और प्रोडक्शन, इनकी किसी चीज़ का बनना। तो अब ये नहीं है कि ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें लाइट बन रही है, बल्कि ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें लाइट की मौजूदगी में लाइट एनर्जी को यूज़ करके चीज़ों का बनना है। तो ये प्रोसेस प्लांट्स में होता है। तो इस प्रोसेस के थ्रू प्लांट जो है वो अपनी फूड प्रिपेयर करते हैं, ग्लूकोज बनाते हैं। तो photosynthesis का प्रोसेस प्लांट के सर्वाइवल के लिए इंपॉर्टेंट है, ना सिर्फ प्लांट के सर्वाइवल के लिए इंपॉर्टेंट है बल्कि हमारे लिए भी इंपॉर्टेंट है। Because जो प्लांट फूड बनाते हैं वो हम भी ले रहे होते हैं, और इसके अलावा जो oxygen as a by product release होता है photosynthesis के प्रोसेस में, वो हमारे सर्वाइवल के लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये प्रोसेस होता कैसे है? जब प्लांट carbon dioxide और water in the presence of light energy, light energy लेते हैं तो लाइट एनर्जी क्या करती है, वाटर और carbon dioxide को ब्रेक करती है और क्या बनाती है, ग्लूकोज बनाती है। और साथ में as a by product, by product क्या होता है कि जो एक्स्ट्रा प्रोडक्ट होगा, जो एक्स्ट्रा चीज़ बनेगी वो क्या रिलीज़ करते हैं, वो ऑक्सीजन होती है बाय प्रोडक्ट, और इसके साथ थोड़ा सा वाटर भी रिलीज़ होता है। तो अब प्लांट ने क्या किया, अपनी फूड बना ली, ग्लूकोज बना लिया। अब ये सारा प्रोसेस कहाँ हो रहा है, ये सारा प्रोसेस हो होता है क्लोरोफिल के अंदर। तो photosynthesis की डेफिनेशन क्या हुई? Photosynthesis is the synthesis of glucose, कि इसमें ग्लूकोज का बनना होता है from carbon dioxide and water, ठीक है। वाटर किससे, वाटर और carbon dioxide से, in the presence of sunlight, ठीक है। सनलाइट से वो क्या लेते हैं, लाइट एनर्जी लेते हैं। And chlorophyll with oxygen as a by product, ठीक है। प्रोसेस कहाँ पे हो रहा होता है, क्लोरोफिल के अंदर हो रहा होता है, और oxygen as a by product release होता है, मीन के जो एक्स्ट्रा प्रोडक्ट होगा वो रिलीज होगा, जो कि हमारे सर्वाइवल के लिए इंपॉर्टेंट है। और photosynthesis एनाबॉलिक प्रोसेस है, एनाबॉलिक प्रोसेस है और पाथवे, क्योंकि इसमें क्या है, चीज़ों का बन, चीज़ें बन रही होती हैं ना कि टूट रही। तो नेक्स्ट आ जाता है आपके पास intake of water and carbon dioxide, कि क्योंकि हमने बात किया कि photosynthesis का प्रोसेस किसकी प्रोसेस में होगा, वाटर की और carbon dioxide. Carbon dioxide होगी, वाटर होगी, तो ये photosynthesis का प्रोसेस होगा, अदरवाइज ये प्रोसेस नहीं होगा। अब प्लांट पानी और carbon dioxide कहाँ से लेते हैं, तो सबसे पहले हम बात करते हैं वाटर की, पानी की। तो जब वाटर की बात करते हैं तो सॉइल के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, वाटर प्रेजेंट होता है। तो जब वाटर सॉइल के अंदर प्रेजेंट होगा तो प्लांट क्या करेंगे, सॉइल में से वाटर को अपनी तरफ लेंगे। तो अक्सर आप लोगों ने कभी प्लांट को निकाला होगा, छोटे छोटे प्लांट्स को निकालते हैं तो उसमें आपने देखा होगा कि छोटे रूट के साथ रूट हेयर्स लगे होते हैं, छोटे छोटे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर लगे होते हैं। अगर फॉर एग्जांपल ये रूट है तो इसके साथ हल्के छोटे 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 से धागे की तरह लगे होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, रूट हेयर कहते हैं। तो ये प्लांट है तो सॉइल है, सॉइल के अंदर क्या है, रूट्स हैं, और रूट के साथ क्या लगे हुए हैं, रूट हेयर्स लगे हुए होते हैं। तो वाटर एब्जॉर्प्शन किसके थ्रू होती है, वाटर एब्जॉर्प्शन होती है by roots and root hairs, ठीक है। तो वाटर एब्जॉर्प्शन किसके थ्रू होगी, by roots and root hairs through osmosis, ये यहाँ पे लिखा भी हुआ है।
ठीक है, water absorb by roots and roots hair through osmosis. तो ऑस्मोसिस क्या होता है कि movement of water from the area of high concentration to the area of low concentration. क्योंकि अब सॉइल के अंदर पानी क्या है, ज़्यादा है, तो सब जब सॉइल के अंदर पानी ज़्यादा होगा तो अब ये क्या करेगा, कम की तरफ मूव करेगा, प्लांट की एरियल पार्ट की तरफ जाएगा। तो एरियल पार्ट की तरफ प्लांट के किसके थ्रू जाएगा, वो जाएगा जाइलम वेसल्स के थ्रू जाएगा। तो वाटर को एब्जॉर्ब कौन कर रहा है, वाटर को एब्जॉर्ब कर रहा है रूट और रूट हेयर्स एब्जॉर्ब कर रही हैं सॉइल में से, और फिर इसको प्लांट के एरियल पार्ट लीव्स की तरफ भेज रही होती हैं, किसके थ्रू, जाइलम वेसल्स के थ्रू। तो नेक्स्ट आ जाता है आपके पास carbon dioxide. तो अभी हमने बात की कि वाटर जो है वो एरियल पार्ट प्लांट के, सॉरी लीफ के पास चला गया है। अब वो लीफ में कहाँ गया है, मीजोफिल सेल के आगे पीछे चला गया, उसके आगे पीछे पानी हो गया, लीफ में चला गया। अब carbon dioxide कहाँ है, इन्वायरमेंट के अंदर है। तो इन्वायरमेंट से जब एयर होगी, ठीक है, वो टीनी पोर्स के थ्रू इंटर होगी लीव्स के अंदर। तो वो टीनी पोर्स क्या है, वो है स्टोमेटा। अब स्टोमेटा के थ्रू जब एयर इंटर होगी लीव्स के अंदर, तो लीव्स के अंदर क्या है, मीजोफिल सेल्स हैं, ये मीजोफिल सेल्स हैं, ठीक है, ये लिखा भी हुआ है। अच्छा, लीव्स के अंदर क्या है, मीजोफिल सेल, इसके आगे पीछे क्या है, स्पेसीज हैं, एयर स्पेसीज। मीन कि अगर एक ये मीजोफिल सेल है और इसके साथ एक ये है, तो जो दरमियान में जगह है इनको हम क्या कहते हैं, एयर स्पेसीज कहते हैं। क्योंकि अभी वाटर सॉइल से कहाँ चला गया, लीव्स की, और इन एयर स्पेसीज के आगे पीछे क्या है, वाटर है। तो मीजोसेल के अराउंड क्या है, वाटर है। तो अब जब एयर इस वाटर के साथ मिलेगी तो क्या होगा, तो एयर एब्जॉर्ब हो जाएगी और वहाँ से भी ये डिफ्यूज़ कर जाएगी मीजोफिल सेल के अंदर। होप सो आपको आज का लेक्चर समझ आ गया होगा। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।